तो दोस्तों हाल ही में मैं आप लोगों को एक खबर के माध्यम से बताया था कि किस तरीके से Adani Group की तरफ से इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स के लिए Hermes नौ सौ मतलब drishti ten ड्रोनों का निर्माण किया गया और हाल ही में इसे जब अनवेल किया गया तब उस सेरेमनी में इंडियन नेवी के चीफ एडमिरल आर हरिकुमार भी प्रेजेंट थे। फिलहाल दोस्तों रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि इंडिया के द्वारा ऐसे टोटल चार ड्रोनों को खरीदने को लेकर ऑर्डर प्लेस किया गया है, जिनमें से दो ड्रोन इंडियन नेवी को और दो ड्रोन इंडियन आर्मी को मिलेगा। पर वहीं पे दूसरी तरफ Adani Group की तरफ से हाल ही में Hermes नौ सौ ड्रोनों को लेकर एक बहुत बड़ा खबर दिया गया है जो कि कई सारे लोगों को अचंभित कर सकता है, क्योंकि Adani Group का कहना है कि कंपनी की तरफ से ऑलरेडी बीस यूनिट के ऐसे ड्रोनों को निर्माण करके Export किया जा चुका है। मतलब दोस्तों इंडियन आर्म फोर्सेस की तरफ से जो चार ड्रोनों का ऑर्डर दिया गया है उसके अलावा कंपनी करीब करीब बीस ऐसे ड्रोनों को निर्माण करके Export कर चुका है। लेकिन सवाल यह है कि ये Export किसे हुआ है। बेसिकली दोस्तों अगर देखा जाए तो Adani Group की तरफ से जब से इन Hermes ड्रोनों को भारत में निर्माण करना शुरू किया गया है तब से ही ये संभावनाएं जताया जा रहा था कि इंडियन आर्म फोर्सेस की तरफ से काफी बड़े मात्रा में Hermes नौ सौ सीरीज के ड्रोनों को परचेस किया जाएगा और केवल चार या पांच ड्रोनों के लिए ये जो डील है ये नहीं है, बल्कि ये केवल मात्र इनिशियल जांच पड़ताल के लिए है और चार पांच ड्रोनों को खरीदने के बाद एक बड़े मात्रा में इन ड्रोनों को खरीदने को लेकर ऑर्डर प्लेस किया जाएगा। पर उस दरमियान बीस ड्रोनों के Export के जो खबर है यह असल में कई तरीके का सवाल पैदा कर रहा है। अब दोस्तों बेसिकली अगर देखा जाए तो ये Hermes नौ सौ सीरीज के जो ड्रोन है इसे इजरायली कंपनी एल्बिट सिस्टम्स की तरफ से निर्माण किया गया है और एल्बिट सिस्टम और Adani Group मिलकर भारत में हैदराबाद स्थित एक फैसिलिटी में इन ड्रोनों का निर्माण कर रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक करीबन साठ परसेंट इंडिजीनियस कंटेंट के साथ इसे इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए भारत में बनाया जा रहा है। तो वहीं पे दोस्तों एल्बिट सिस्टम्स की तरफ से भी कुछ महीने पहले एक बयान में बताया गया था कि Adani Group में मतलब भारत में जो ड्रोनों का मैन्युफैक्चरिंग किया जा रहा है वो ड्रोन केवल मात्र इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए नहीं है, बल्कि यहाँ से ड्रोनों को निर्माण करके अन्य देशों को भी Export किया जाएगा। और दोस्तों जो बीस ड्रोनों को Export करने का बात Adani Group की तरफ से कहा गया है ये असल में दर्शाता है कि ऑलरेडी कई सारे देशों को Adani Group की तरफ से इन ड्रोनों को निर्माण करके Export किया गया है और रिपोर्ट के मुताबिक इसमें जो नया नाम सामने आया है वो असल में फिलीपींस और ब्राजील है। और दोस्तों ये भारत के लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है, क्योंकि हो सकता है कि ये ड्रोन इजरायली मेड ड्रोन है लेकिन इसे मैन्युफैक्चर भारत में किया जा रहा है, जिससे कि भारत के मैन्युफैक्चरिंग क्षमता भी बढ़ रहा है और भारत में जॉब भी जनरेशन हो रहा है। ऊपर से अन्य देशों को Export करने के कारण से एक तरीके से भारत में इसे लेकर रेवेन्यू भी आएगा और भारत को आर्थिक रूप में भी फायदा होगा। दोस्तों Hermes नौ सौ सीरीज के अगर ड्रोन को देखा जाए तो ये एक मीडियम ऑल्टीट्यूड लॉन्ग एंड्योरेंस श्रेणी का ऐसा ड्रोन है जो कि सर्वेलेंस, रिकॉनेसेंस, इंटेलिजेंस गैदरिंग और कम्युनिकेशन रिले के लिए इस्तेमाल हो सकता है। और दोस्तों ये जो ड्रोन है ये तीस घंटे से भी अधिक समय तक लगातार उड़ान भरने का क्षमता वाला ड्रोन है और इसका ऑल्टीट्यूड में जाने का क्षमता करीबन तीस हजार फीट से भी अधिक ऊंचाई का है। और इन कारणों की वजह से इन ड्रोनों को one of the best drone भी कहा जाता है। और रिपोर्ट के मुताबिक इन ड्रोनों के कुछ ऐसे वर्जन भी है जो कि हथियारों से भी लैस हो सकता है। इवन दोस्तों अगर घरेलू मार्केट को भी देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक साल दो हज़ार तेईस में इंडियन आर्मी और इंडियन नेवी की तरफ से Hermes नौ ड्रोन को टेस्ट किया गया और उसके बाद मार्च दो हज़ार तेईस में कम से कम चार ऐसे ड्रोनों को खरीदने को लेकर ऑर्डर दिया गया है। और दोस्तों ये ऑर्डर केवल मात्र डोमेस्टिकली इन ड्रोनों के मैन्युफैक्चरिंग के कारण नहीं है, बल्कि इन ड्रोनों के जो क्षमता है वो काफी अधिक होने के कारण इंडियन आर्मी और इंडियन नेवी इन ड्रोनों को लेकर काफी अधिक खुश है। और रिपोर्ट के मुताबिक इन चार ड्रोनों को परचेस करने के बाद शायद एक्सटेंसिवली इन ड्रोनों को परखा जाए और उसके बाद शायद एडिशनल इन ड्रोनों का भी ऑर्डर प्लेस किया जाए। दूसरी तरफ दोस्तों Hermes nine hundred ड्रोनों को अगर देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक ये जो ड्रोन है इसे ऑपरेट करने के लिए ग्राउंड में करीबन दो क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है और ये तीन सौ किलोग्राम से लेकर साढ़े चार सौ किलोग्राम तक पेलोड को कैरी करने का क्षमता रखता है। ड्रोन का लंबाई करीबन आठ पॉइंट तीन मीटर मतलब सत्ताईस फीट तीन इंच है, जबकि इसका विंग स्पैन करीबन पंद्रह मीटर मतलब उनचास फीट तीन इंच है। और दोस्तों इस ड्रोन का ग्रॉस वेट केवल मात्र एक हजार एक सौ किलोग्राम है और इसमें इंजन के रूप में एक रोटैक्स नौ एक छह एक सौ साठ किलोवाट या फिर कहे तो दो सौ दस हॉर्स पावर का इंजन का इस्तेमाल किया गया है, जिसके सहारे ये जो ड्रोन है दो सौ बीस किलोमीटर पर आवर या फिर कहे तो एक सौ बीस नॉट के रफ्तार में उड़ान भर सकता है, जबकि इसका क्रूज स्पीड करीबन एक सौ बारह किलोमीटर पर आवर या फिर कहे तो साठ नॉट है। दोस्तों ऑलरेडी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि ये तीस घंटे से भी अधिक समय तक लगातार उड़ान भरने का क्षमता रखता है और दोस्तों इसका सर्विस सीलिंग है वो नौ हजार एक सौ मीटर मतलब करीब करीब तीस हजार फीट के आसपास है। और दोस्तों इससे एक तरीके से इंडियन आर्म फोर्सेस के Tapas B H two zero one unmanned aerial vehicle के जो रिक्वायरमेंट है उसे भी पूरा किया जा सकता है। और Tapas B H two zero one unmanned aerial vehicle तीस हजार फीट के ऑल्टीट्यूड और चौबीस घंटे तक लगातार उड़ान भरने का क्षमता का प्रदर्शन नहीं कर सका, इसलिए बताया जा रहा है कि ये दोनों को रिजेक्ट किया गया है। लेकिन अगर Hermes nine hundred को देखा जाए तो ये दोनों ही क्षमता से लैस है, जिसके कारण एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इंडिया के जरूरतों को भी पूरा करने के लिए ये परफेक्ट है। और दोस्तों फिलहाल तो इन ड्रोनों के आर्म वर्जनों को लेकर कोई भी खबर नहीं है, लेकिन भविष्य में अगर इंडियन आर्म फोर्सेस की तरफ से बड़े मात्रा में इन ड्रोनों को खरीदा जाता है तो ऑब्वियसली इसमें कुछ न कुछ हथियार तो अवश्य लगाया जाएगा। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे Adani Group की तरफ से Hermes nine hundred ड्रोनों को लेकर या फिर कहे तो drishti ten ड्रोनों को लेकर काम किया जा रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि drishti ten ड्रोनों के बाद Adani Group की तरफ से अपने ड्रोनों के पोर्टफोलियो को और बढ़ाने का तैयारी किया जा रहा है और Adani Group अब टैक्टिकल अनमैन एरियल व्हीकल के तरफ भी आगे बढ़ेगा। दोस्तों मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि Hermes nine hundred ड्रोनों के बाद अब Adani Group की तरफ से इसके जो छोटा संस्करण है मतलब Hermes चार सौ पचास है उसे भी तैयार करने को लेकर अपना कदम आगे बढ़ाया जा रहा है। और आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि Hermes चार सौ पचास असल में छोटे आकार के मल्टीपर्पज अनमैन एरियल व्हीकल है, जिसे कि लॉन्ग एंड्योरेंस के टैक्टिकल मिशनों के लिए एल्बिट सिस्टम्स की तरफ से ही निर्माण किया गया है। और Adani Group का कहना है कि असल में इंडियन मिलिट्री के आवश्यकताओं को देखते हुए अब Adani Group drishti ten के बाद ये टैक्टिकल ड्रोनों की तरफ आगे बढ़ रहा है। दोस्तों Hermes nine hundred series के ड्रोनों को अगर देखा जाए तो इसे Hermes चार सौ पचास ड्रोनों के बेस पे ही बनाया गया है। और आप लोगों को ये भी बता दूं कि Hermes चार सौ पचास असल में रिकॉनेसेंस, सर्वेलेंस और कम्युनिकेशन मिशन के लिए पहचाना जाता है। और दोस्तों रिपोर्ट के मुताबिक एल्बिट सिस्टम इन ड्रोनों को भी Adani Group के साथ मिलकर मतलब भारत में बनाने को लेकर तैयार है।
Hermes चार सौ पचास ड्रोन आकार में छोटा हो सकता है, लेकिन दोस्तों ये जो ड्रोन है ये कई तरीके के पेलोड को कैरी करने को लेके पहचाना जाता है, जिसके कारण कस्टमर के रिक्वायरमेंट के मुताबिक इन ड्रोनों को अलग अलग मिशनों में इस्तेमाल किया जा सकता है। और दोस्तों ऐसे पेलोडों में electro optical infrared sensor, communication and electronic intelligence capability, synthetic aperture radar, ground moving target indicator, electronic warfare system, even hypothetical sensors भी शामिल है। फिलहाल रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि Adani Group भारत के कुछ मिलिट्री संस्थाओं के साथ हर्मिस चार सौ पचास ड्रोनों को लेकर भी डिस्कशन कर रहा है और अगर इंडियन आर्म फोर्सेस की तरफ से हर्मिस चार सौ पचास ड्रोनों को लेकर अनुमति दिया जाता है या फिर खरीदने को लेकर कोई वादा किया जाता है तो शायद Adani Group जल्द ही इसके प्रोडक्शन के काम को भी शुरू कर दे। हालांकि दोस्तों Adani Group की तरफ से भी ये जो ऑफर है ये उस दरमियान रखा गया है जब भारत के defence research and development organisation और एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से मीडियम ऑल्टीट्यूड लॉन्ग एंड्योरेंस श्रेणी के ड्रोन खास करके रुस्तम वन या आर्चर एस आर ड्रोनों को लेकर कई तरीके के चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है और दूसरी तरफ इंडियन आर्म फोर्सेस को भी इस तरीके के ड्रोनों का रिक्वायरमेंट है। ऐसे में दोस्तों अगर भारत अपने खुद के ड्रोनों को नहीं बना पाता है तो ऑब्वियसली ऐसे ड्रोनों को अन्य देशों से खरीदने को लेकर तैयारी करेगा और इसमें अगर Adani Group अपने देश में ही ड्रोनों को मैन्युफैक्चर करके इवन इंडिजीनियस कंपोनेंटों के साथ मैन्युफैक्चर करके सप्लाई करता है तो ये इससे अच्छा ऑप्शन इंडियन आर्मी के पास या इंडियन आर्म फोर्सेस के पास नहीं होगा। वहीं पे दूसरी तरफ अगर इंडियन आर्म फोर्सेस में इस्तेमाल होने वाले ड्रोनों के ट्रैक रिकॉर्ड को देखा जाए तो बड़े मात्रा में इजरायली निर्मित हेरॉन और सर्चर जैसे ड्रोनों का इस्तेमाल इंडियन आर्म फोर्सेस की तरफ से किया गया है। मतलब इंडियन आर्म फोर्सेस इजरायली ड्रोनों को लेकर काफी नॉलेज भी रखता है और ऐसे में अगर हर्मिस चार सौ पचास ड्रोन भी इस बेड़े में आता है तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इसे भी इस्तेमाल करना इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए आसान होगा। अब दोस्तों एल्बिट सिस्टम के हर्मिस चार सौ पचास ड्रोनों को अगर देखा जाए तो नाइनटीन नाइंटी एट में इसे बनाया गया था और इन ड्रोनों का इस्तेमाल कई सारे देश खास करके Azerbaijan, Bosnia, Brazil, Colombia, Georgia, Israel, North Macedonia, Mexico, Philippines, Singapore, Thailand, United State और ज़ैम्बिया कर रहा है। और दोस्तों इस तरीके के जो ड्रोन है इसे ऑपरेट करने के लिए दो क्रू मेंबर के ग्राउंड क्रू का आवश्यकता होता है और इन ड्रोनों को लेकर बताया जाता है कि इसकी कैपेबिलिटी करीब करीब एक सौ अस्सी किलोग्राम या फिर चार सौ पाउंड का है। जबकि इसके आकार को अगर देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक इसका लंबाई छह पॉइंट एक मीटर मतलब बीस फीट के आसपास है और इसका विंग स्पैन करीबन दस पॉइंट पाँच मीटर मतलब तैंतालीस फीट पाँच इंच है। इसका ग्रॉस वेट केवल मात्र पाँच सौ पचास किलोग्राम का है और इसका फ्यूल कैपेसिटी एक सौ पाँच किलोग्राम का है। दोस्तों इस ड्रोन में एक यू ए वी इंजन लिमिटेड की तरफ से निर्माण किया हुआ आर एट जीरो टू या नाइन जीरो टू डब्ल्यू engine का इस्तेमाल किया गया है, जिसका क्षमता उनतालीस किलोवाट या फिर कहे तो बावन हॉर्स पावर है। और दोस्तों इसके सहारे ये जो ड्रोन है ये करीब करीब एक सौ छिहत्तर किलोमीटर पर आवर या फिर कहे तो पचानवे नॉट के रफ्तार में उड़ान भर सकता है, जबकि इसके जो क्रूजर स्पीड है वो करीबन एक सौ तीस किलोमीटर पर आवर या फिर कहे तो सत्तर नॉट है। इसका स्टॉल स्पीड करीबन छिहत्तर किलोमीटर पर आवर या बयालीस नॉट के आसपास है, जबकि इसका रेंज तीन सौ किलोमीटर और एंड्योरेंस मतलब लगातार उड़ान भरने का क्षमता करीबन सत्रह घंटे का है, जबकि चार सौ पचास एल ई जैसे ड्रोन जो है वो तीस घंटे तक लगातार उड़ान भर सकता है। ड्रोन के सर्विस सीलिंग करीबन पांच हजार पांच सौ मीटर मतलब अठारह हजार फीट है, जबकि इसके rate of climb चार पॉइंट छह मीटर पर सेकंड या फिर कहे तो नौ सौ फीट पर मिनट है, जबकि इसके मैक्सिमम मिशन रेडियस करीबन दो सौ किलोमीटर है। मतलब ये अच्छे खासे डिस्टेंस में काम कर सकता है, लेकिन ये आकार में छोटे होने के कारण एक तरीके से डिटेक्ट करना काफी मुश्किल है। और दोस्तों इसमें कई तरीके के जो आधुनिक सेंसर्स का इस्तेमाल होता है उनके कारण इन ड्रोनों के द्वारा सर्वेलेंस रिकॉग्निशन के काम को और आसान किया जा सकता है।
दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि Adani Group की तरफ से इन ड्रोनों को लेकर जिस तरीके से काम किया जा रहा है, ये भारत को कैसे आने वाले समय में ड्रोनों के मामले में आत्मनिर्भर कर सकेगा? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।